इसमें गाइस फोर ओम से कितना हीट डिसिपिएट होगी हमें ये कैलकुलेट करना है। और हम लोग जानते हैं heat dissipation according to Joule's law of heating, heat dissipation हम कैसे निकालते हैं, H equals to I square R T, that is expression for of Joule's law of heating. जब ये भी एक मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप इसे एक्सप्लेन कर देते हो और सारे सिंबल को भी एक्सप्लेन करते हो। खैर, तो यहाँ पे जो आई है, आर तो हमें पता है, आर की वैल्यू क्या है आपका, वेयर जो आर हो गया वो फोर ओम हो गया। आई जो हो गया ये कैसे निकलेगा, टाइम दे रखा है फाइव सेकेंड, लेकिन आई कैसे निकलेगा, तो हम लोग जानते हैं कि ये छः वोल्ट की बैटरी है, तो हम कहें I equals to V upon R equivalent लेंगे, क्योंकि जो पूरा सर्किट है ये दोनों रेजिस्टेंस मिल के सर्किट से या बैटरी से करंट विड्रॉ करेंगे। हम सिंगल are को नहीं लेंगे क्योंकि ये इसे पैरेलल प्लेस्ड नहीं है। खैर, I equals to आप निकाल लोगे, आर इक्वलेंट तो आपको दिख रहा है सीरीज़ है, सीरीज़ का मतलब दोनों ऐड हो जाएंगे, two plus six, two plus four six ohm हो जाएगा। इसका मतलब वन एम्पियर करंट ये विड्रॉ करेंगे दोनों रजिस्टर मिलके। अब हम आई ये सारी वैल्यू प्लेस कर देते हैं तो जो हमारा हीट आ जाएगा से एच इक्वल्स टू वन का स्क्वायर एंड are हो गया फोर एंड टाइम हो गया फाइव, और ये सारा कुछ हमने एसआई यूनिट में रखा है, तो इसका मतलब जो भी हमारा आंसर आने वाला है ट्वेंटी, वो एसआई यूनिट होगा हीट का, जो क्या होता है, जूल होता है। Thank you guys.